Hi friends, very good morning to all of you guys. चलिए आपका मंगलवार के इस शुभ प्रभात में आप सभी लोगों का स्वागत है। हम लोग बात करते हैं, अभी बजे हैं सुबह के साढ़े सात बजे और हम लोग बात करते हैं अपने करंट अफेयर्स के शो में। जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज होती है उन सारे न्यूज़ को हम लोग कवर करते हैं। किसी भी न्यूज़पेपर में हो, चाहे वो द हिंदू में हो, द टाइम्स ऑफ इंडिया में हो, टाइम्स ऑफ इंडिया में हो, या फिर आपका इंडियन एक्सप्रेस में हो, या फिर आपका पीआईबी का ही न्यूज क्यों ना हो, एक्सक्लूसिव न्यूज क्यों ना हो, हम सारी चीजों को कवर करते हैं। यहाँ अभी आज हम लोग बात करने वाले हैं। कल आप जानते हैं कि सभी लोग कि बजट पेश किया गया है, बजट पेश किया गया, बजट के जो भी हाईलाइट्स हैं उन सभी के ऊपर आज हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि बजट और सर्वे हमारे एग्जामिनेशन के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। तो पिछले दिनों 30 तारीख को हम लोगों ने 29 तारीख को जो इकोनॉमिक सर्वे पेश किया था उसके एक्सर्प्ट्स के ऊपर हम लोगों ने डिस्कशन किया था। और आज 2 फरवरी है, आज हम लोग बात करेंगे बजट के हाईलाइट्स के ऊपर, क्योंकि कल 1 फरवरी को बजट पेश किया गया है हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन जी, उनके द्वारा। तो क्या-क्या उसके हाईलाइट्स हैं इसको देखेंगे, समझेंगे, और क्या हमारे एग्जामिनेशन UPSC के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, उन सभी की को जो है सो हम लोग पॉइंट को कलेक्ट भी करेंगे। सो आइए गाइस, हम लोग इसमें अपना, आ, अपने करंट अफेयर्स को शो करते हैं। लेकिन मैं चाहूंगा कि इससे पहले सभी लोग क्या करें, जो लोग भी अभी तक सो रहे हो उनको जगाने का काम कीजिए, उन्हें निमंत्रण पत्र भेजिए कि क्लास अपनी शुरू हो गई है, सुबह के साढ़े सात बज चुके हैं, आप सभी लोगों को क्लास में उपस्थित रहना जरूरी है, अनिवार्य है। फटाफट आप लोग क्या काम करें, अपनी नैतिक जिम्मेदारी निभाते हुए क्लास को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तब तक मैं आपको कुछ चीजों के बारे में, अपने बारे में जानकारी दे देता हूं, प्लस के प्लेटफॉर्म के बारे में, यूट्यूब के बारे में, and there's a lots of thing about the special classes, new batches and lots of thing जो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। So don't forget to like and share guys, come on. So ये देखते हैं, अभी आइए हम लोग दिखाएं आपको कि देखिए Unacademy के ऐप पे आप देखेंगे दो तरीके की क्लासेस होती हैं। एक जो क्लासेस होती हैं, एक फ्री क्लासेस होती हैं और दूसरी होती है पेड क्लासेस। फ्री और दूसरी होती है पेड क्लासेस। फ्री क्लासेस में भी आपको तमाम क्लासेस मिलती हैं, free classes, best MCQ, practice and strategy, and there is lot to know about the paid classes, जिसको हम लोग बोलते हैं Plus Courses, जिसको हम लोग बोलते हैं subscription plan. There is a lots of thing जो you people know about that, ठीक है ना। तो Subscription के बारे में भी आपको यहाँ पर मैं आपको आप पेड प्लेटफॉर्म पे मिलता है। Subscription जब अगर लेते हैं प्लस का कोर्स के लिए अगर आप जाते हैं तो आपको मिलते हैं daily live classes, structured courses, live test and quizzes, unlimited access, सारी चीजें आपको मिलती हैं। और आप यहाँ देखेंगे thousands of courses that you could find here, thousands of courses, not only इस जो है traditional subjects, polity, history, optional courses, geography, science, tech, environment, but of course current affairs भी, Indian economy, practice and strategies, answer writing courses, lots of thing. मैं आपको बताना चाहूंगा कि UPSC के एग्जामिनेशन की तैयारी अगर करते हैं तो केवल पढ़ना ही जरूरी नहीं है, उसका रिवाइज करना भी जरूरी है, उसका इवैल्यूएशन होना भी जरूरी है। अगर आप रिवाइज नहीं करेंगे, अगर आप उसके रिकॉल नहीं करेंगे तो आपके लिए क्या हो सकती है, आपके लिए दिक्कत हो सकता है, राइट सर्स एंड मैम्स। तो मैं चाहूंगा कि हमेशा आप क्या करें, चीजों को रिवाइज करें। तो mock test and everything that you can get on this platform, live test, quizzes, unlimited access, lots of thing that you could get, ठीक है। चलिए सर, देखिए बेस्ट ऑफ द टीचर्स जो आपको वहां मिलेंगे। कॉम्बैट का प्रोग्राम Unacademy के ऐप पे फ्री ऑफ कॉस्ट नेक्स्ट होने वाला है सेवेंथ ऑफ फरवरी को, टाइम है ग्यारह एम, यानी कि कमिंग संडे को, ready for the combat, UPSC combat, जहां होते हैं 45 मिनट्स, 60 क्वेश्चंस, फोर्टनाइटली कंटेस्ट होता है और यहां पर आपके पास क्या होता है, ऑल इंडिया रैंकिंग भी आपकी आती है। इसके अलावा आप इसे कोई भी अगर प्लस का प्लेटफॉर्म लेना चाहता है, प्लस के Subscription पे आना चाहता है, डेफिनेटली यू शुड कम। अगर आप 2021 के लिए या 22 के लिए इंस्पायर, इंस्पायर कर रहे हैं तो you should join Unacademy plus. तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, Unacademy का लर्निंग ऐप गूगल प्ले से या फिर आपको ये एप्पल के स्टोर से आपको क्या करना होगा, इसको डाउनलोड करना होगा अगर आप आईफोन यूज करते हैं तो, ठीक है। उसके आपके पास सारा का सारा ये प्लान आपको दिखाई दे देगा। प्लान में आप देखेंगे कि केवल प्लस के लिए जीएस के कोर्सेज की बात करूं तो 1 ईयर का कोर्स, 2 ईयर का कोर्स और 3 ईयर का कोर्स, ये फी आपको दिखाई देगी 49,500, 72,000 एंड 90,000 रेस्पेक्टिवली, ठीक है। अगर आप ये PAWAN10 का कोड अप्लाई करते हैं, जो कि आपके अपने सर का मेरा कोड है PAWAN10 का, PAWAN10 का कोड अप्लाई करें, you will get 10% off discount, ठीक है। सो 49,500 का जो फी है वो आपका कितना हो जाएगा, 44,550 का। 72,000 का जो कोर्स फी है वो हो जाएगा 64,800 का। जो 90,000 का कोर्स है वो हो जाएगा 81,000 का, राइट सर। इसी तरीके से आइकॉनिक के फीस के लिए भी आप जा सकते हैं, ठीक है। एंड देन आप देखेंगे कि ऑप्शनल के कोर्सेज के लिए भी आपके पास 1 ईयर, 2 ईयर और 3 ईयर के प्रोविजंस हैं, आप इसको भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहें कि कॉम्बो में प्लान अगर लेना चाहते हैं कि जिसमें आपको यूपीएससी, जीएस एंड ऑप्शनल दोनों मिले, तो 1 ईयर, 2 ईयर ये 3 ईयर। 1 ईयर का 70,103 रुपीज, 2 ईयर का है 99,680 रुपीज, 3 इयर्स का है one twenty one thousand, one lakh twenty one thousand two hundred rupees. Apply code PAWAN10 और गेट 10% ऑफ डिस्काउंट, यानी कि जो भी फीस है आपके पास यहाँ, इसमें आपको 10% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। You will get that. It's about me, ये छोटी सी जानकारी मेरे बारे में है। आइए अब हम लोग के बारे में जान लें कि PolityGuru का ये टेलीग्राम लिंक है, you should join this group link, आपको ज्वाइन करना चाहिए क्योंकि इस पे आपको मिलती हैं सारी पीडीएफ जो कि अलाउड है, जो अलाउड है जो पीडीएफ देना वो आपको यहाँ मिल सकता है। क्लासेस के information, there are lots of thing that you can get on this platform PolityGuru. Don't forget this is my official Telegram group जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट आइए देखते हैं हाईलाइट्स ऑफ यूनियन बजट 2021-22 के बारे में हम लोग थोड़ा सा बात करें। So what is this highlight? देखिए देखिए presenting the union budget for 2021 and 22, Finance Minister Nirmala Sitharaman said that budget proposal for the financial years rest on 6 pillars.
देखिए, हमारी जो आदरणीय वित्त मंत्री हैं उन्होंने ये कहा है कि जो, जो 2021 और 22 का बजट पेश करते हुए कहा गया है कि जो हमारा बजट प्रपोजल है ना इस वर्ष का, वो छह पिलर पे निर्भर कर रहा है। छह पिलर आपके कौन-कौन से हैं ये आपको ध्यान में रखना होगा क्योंकि आपके एग्जामिनेशन के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण होगा। छह पिलर कौन-कौन से हैं आपसे सीधा एग्जामिनेशन पूछ सकता है, what are those six pillars. तो ये जो छह पिलर्स हैं साहब आपको याद रखना है, what are those six pillars. तो आप देखेंगे पहला हेल्थ एंड वेलबींग है। अच्छा देखिए, अभी का ना आप लोग थोड़ा परेशान मत होइएगा, आज थोड़ा मैं ट्रांसलेट नहीं कर पाऊं, लेकिन जब मैं पीडीएफ आपको दूंगा ना तो उस वक्त आपका हिंदी ट्रांसलेशन आपको मिल जाएगा। सो परेशान मत होइएगा, थोड़ा समय अभाव था क्योंकि बजट पे काम थोड़ा करने में थोड़ा समय लग गया, इसलिए थोड़ा आज मैं ट्रांसलेट कर नहीं पाया, क्लास भी आपकी अभी लेनी थी इसलिए मैं ट्रांसलेट नहीं कर पाया, लेकिन जब पीडीएफ आपके पास जाएगा थोड़ा वक्त दे दीजिएगा, आपके पास हिंदी में भी उपलब्ध हो जाएगा। सो आज चिंता मत कीजिएगा। सो देखते हैं जो पहला पिलर है वो हेल्थ एंड वेलबींग है, दूसरा physical and financial capital and infrastructure है, तीसरा है inclusive development for aspirational India, ये है तीसरा पिलर है। ये तीन पिलर हो गए। तीन और पिलर कौन कौन से हैं तो आप ये देखेंगे कि आपके पास है, ये पूरा हिंदी है लेकिन पूरा हिंदी नहीं हो पाया, लेकिन आपको पूरी हिंदी मिल जाएगी आपको, ठीक है ना। उसके देखें रिनोवेटिंग ह्यूमन कैपिटल है, innovation and research and development है, and minimum governance maximum governance, minimum government and maximum governance, ये सिक्स पिलर हैं। मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस, ये भी बहुत ही एक तरीके से देखें कि इकोनॉमिक होकर के ये बात कही जाती है कि कम से कम खर्चा करके मैक्सिमम गवर्नेंस देने की कोशिश की जानी चाहिए, राइट सर। तो ये देखते हैं सेक्टोरल हाईलाइट्स क्या क्या हैं इस ईयर के बजट में, ठीक है। पहला देखते हैं हेल्थ एंड वेलबींग का। आप जानते हैं हेल्थ एंड वेलबींग में स्वास्थ्य को लेकर के क्या है कि देखेंगे क्या कि 2021 और 22 में अगर हम लोग बात करें तो ये कुल मिलाकर 2,23,886 करोड़ रुपए का आउटले रखा गया है, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में अगर हम लोग करें तो 137% ज्यादा है, इसे 137% ज्यादा है। कितना है? 137%। ये फिगर याद रखना है, that is very important sirs and ma'am. So prelims के लिए आपको याद रखना है कि इस बार हेल्थ एंड जो वेलबींग है उसमें कितने परसेंट का इजाफा देखने को मिला है इन कंपैरिजन टू जो बजट था 2020 और 21 का एस्टिमेट का, उसके हिसाब से तो ये 137% का इजाफा देखने को मिला है। इस बार देखेंगे तो तीन एरियाज हैं स्वास्थ्य में जहां फोकस किया गया है, स्ट्रेंथ उसको मजबूत करने की बात की है। पहला तो प्रिवेंशन, प्रिवेंटिव मेजर्स, दूसरा क्यूरेटिव और तीसरा है वेलबींग। ये तीन पिलर्स हैं, तीन एरियाज हैं, प्रिवेंटिव, क्यूरेटिव एंड वेलबींग, ठीक है ना। यानी कि बीमारी को होने से रोकना है, उपचार करना है और फिर वेलबींग करना है। So steps being taken for improving health and wellbeing, तो क्या क्या स्टेप्स लिए गए ताकि हमारे यहाँ स्वास्थ्य और जो वेलबींग है उसमें कुछ सुधार हो सके। सो देखिए क्या है सर, पहला है कि वैक्सीन को लेकर आपने देखा है कि कोविड नाइनटीन, कोविड नाइनटीन हमारे लिए बहुत बड़ी चुनौती रहा है 2020 में। इनफैक्ट अभी भी थोड़ा सा रहा ही है चुनौती, अभी भी पूरी तरीके से वार्ड ऑफ नहीं हुआ, बट आज हमें कॉन्फिडेंस इस बात का है कि हमारे पास वैक्सीन है, वैक्सीन है। अगर हम लोग वैक्सीन करें, वैक्सीनेट हो जाते हैं, इम्यूनाइजेशन का प्रोग्राम अगर हमारा पूरा हो जाता है अक्रॉस द ग्लोब, तो हम इस चुनौती का सामना कर सकते हैं। सो हमारे पास बहुत बड़ी राहत की बात यह है कि हमने वैक्सीन को डेवलप कर लिया है, ठीक है।
सो यहां पर क्या है कि आप देखेंगे कि वैक्सीनेशन के लिए वैक्सीन एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हो गया जिसमें पैंतीस हजार करोड़ रुपए कोविड नाइनटीन के वैक्सीन के लिए दो हज़ार इक्कीस और बाईस में प्रावधान रखा गया है, ठीक है। मेड इन इंडिया जो न्यूमोनिकल वैक्सीन है ना, to be rolled out across the country for the present five states to avert fifty thousand child deaths annually, ठीक है ना। यानी कि जो पचास हजार बच्चे का डेथ एनुअली होता है ना, उसको अवर्ट करना है फाइव स्टेट्स में। <clears throat> अब देखिए हेल्थ सिस्टम क्या है। चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए का आउटले रखा गया है छह वर्ष के लिए, over six years for PM Atmanirbhar Swasthya Bharat Yojana, new initiative, एक नया पहल है प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत स्वस्थ भारत योजना, a new centrally sponsored scheme है to be launched in addition to NHM, यानी कि नेशनल हेल्थ मिशन के साथ साथ एक नया इनिशिएटिव होने वाला है, that is called PM Atmanirbhar Swasthya Bharat Yojana, ठीक है ना। इसको केंद्र सरकार की प्रायोजित योजना है, इसको भी शुरू करने वाले हैं। मेन इंटरवेंशंस क्या क्या है इसमें अंडर द पीएम आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना में क्या है, इसमें कहा गया है कि national institution for one health एक हेल्थ के लिए होना चाहिए। सत्रह हजार सात सौ अट्ठासी जो है हमारे पास रूरल और दो है ग्यारह हजार चौबीस जो urban health and wellness centres होने चाहिए हमारे पास, ये बताया गया है। इसको ध्यान में रखते हुए कि किस तरीके से हम हेल्थ और वेलबींग को इंप्रूव कर सकते हैं, तो ये कहा गया हमारे पास एक नेशनल इंस्टीट्यूशन हो फॉर वन हेल्थ के लिए। और दूसरा आप देखें ग्रामीण इलाकों में सत्रह हजार सात सौ अट्ठासी और शहरी इलाकों में हमारे पास ग्यारह हजार चौबीस हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर होने चाहिए, ये ऐसा बोला गया है कि होगा। Four regional national institutes for virology, virology का मतलब है वायरस की स्टडी के लिए, दैट इज कॉल्ड वायरोलॉजी, ठीक है। इसके चार क्षेत्रीय नेशनल इंस्टीट्यूट्स आपके यहां खोलने की बात की गई है। पंद्रह health emergency operation centres and two mobile hospitals की बात की गई है। Integrated public health labs in all districts and block level पर पब्लिक हेल्थ यूनिट्स ग्यारह स्टेट्स में खोलने की बात की गई है। सो आप देखेंगे कितना फोकस इस बार के बजट में स्वास्थ्य और वेलबींग को लेकर के किया गया है, वैक्सीनेशन को लेकर किया गया है, क्योंकि इन सबों के पीछे जो कहानी है वो है कोविड की। क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक्स में बनाने की बात की गई है। स्ट्रेंथनिंग ऑफ नेशनल, <clears throat> हम लोग अगर बात करें centre for disease control that is called NCDC, यानी कि जो एनसीडीसी है उसको मजबूत करने की बात की गई है। एंड इसके पांच regional benches and twenty metropolitan health surveillance units को भी खोलने की बात की गई है, ठीक है। सो स्ट्रेंथन करना है हमें national centre for disease control, जो कि उनके जो रीजनल ब्रांचेस हैं उनको भी, जो मेट्रोपॉलिटन में जो हेल्थ सर्विलांस यूनिट्स हैं इनके, उनको भी मजबूत करने की बात की गई, क्योंकि अगर आप अगर इन स्वास्थ्य केंद्रों को अगर आप मजबूत नहीं करेंगे तो हमारे यहाँ स्वास्थ्य सेवाएं को देना, यानी कि हेल्थ और वेलबींग की जो बात की जा रही है उसको अचीव करना बड़ा ही मुश्किल का काम होगा। तो ये जो आपके स्वास्थ्य केंद्र हैं, चाहे वो क्षेत्रीय स्तर पे हो, चाहे वो जिला स्तर पे हो, या आपके राष्ट्रीय स्तर पे एनसीबीसी हो आपके पास, तो इन सभी को मजबूत, एनसीडीसी हो तो इसको मजबूत करने की बात की गई है, इसको स्ट्रेंथन करने की बात करिए। Expansion of integrated health information portal to all states union territory to connect all public health labs, ये भी कहा गया है कि जितने भी इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन पोर्टल्स हैं सभी राज्यों के और केंद्र शासित प्रदेशों को उनको क्या करना है, कनेक्ट करना है ऑल पब्लिक हेल्थ लैब से। जितने भी पब्लिक हेल्थ लैब्स हैं उन सभी से इसे कनेक्ट करना होगा। That is a good initiative, ये बहुत ही अच्छी पहल है। इसके अलावा हम देखेंगे क्या कि जो पब्लिक हेल्थ यूनिट्स हैं उनको स्ट्रेंथन करना है और एग्जिस्टिंग जो भी पब्लिक हेल्थ यूनिट्स है उनको भी स्ट्रेंथन करना है 33, और न्यू जो है ये खोलना है, new 17 new public health units खोलने हैं और जो एग्जिस्टिंग है 33 पब्लिक हेल्थ यूनिट्स उन्हें हमें मजबूती प्रदान करना है। इसके अलावा हम देखेंगे क्या कि एक regional research platform for WHO South East Asia region को ओपन करने की बात की गई है, रीजनल रिसर्च प्लेटफॉर्म को ओपन करने की बात की गई है। इसके अलावा हम देखेंगे बायोसेफ्टी लेवल 3 का लेबोरेटरीज हमें स्टैब्लिश करना है अपने हेल्थ के क्षेत्र में। अब आइए हम लोग बात करते हैं न्यूट्रिशन को लेकर के, पोषण। जैसे अगर हम लोग बात करते हैं स्वास्थ्य के बारे में तो पोषण इसका एक अभिन्न अंग है, न्यूट्रिशन एक अभिन्न अंग है। तो न्यूट्रिशन के बिना हम एक हेल्दी वेलबींग की बात नहीं कर सकते। सो पोषण को लेकर के भी यहाँ पे बहुत सारी बातें की गई, क्या की गई हैं साहब वो देखिए। एक मिशन पोषण 2.0 को लॉन्च करना है, ठीक है ना। मिशन पोषण 2.0 को हमें क्या करना है, उसे हमें लॉन्च करना है। इसका उद्देश्य क्या है कि जितने भी न्यूट्रिशनल कंटेंट हैं, डिलीवरी है, आउटरीच है, आउटकम है, इन सभी को मजबूती प्रदान करना है, to strengthen nutritional content, delivery, outreach and outcome. इसके अलावा हम देखेंगे क्या कि जो जितने भी सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशनल प्रोग्राम है और जो पोषण अभियान है, इन दोनों को मर्ज करने की बात की गई, यानी कि सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम है जितना भी और जो पोषण अभियान है, इन सभी को आपको मर्ज करना है, ठीक है। इन सभी को बहुत ध्यान रखिएगा। सोशल इश्यूज भी आपको पढ़ना है और यहां से कोई भी पॉइंट उठा करके आप वहां पर यूज कर सकते हैं कि बजट में किस तरीके के प्रावधान किए गए हैं कि न्यूट्रिशन को लेकर के, हेल्थ को लेकर के किस तरीके से सरकार ने जो कुछ इनिशिएटिव लिए हैं उसके ऊपर सवाल बनने की संभावना होती है। इसलिए बड़ा ध्यान से, फैक्चुअल डिटेल है, परेशान होने की कतई आवश्यकता नहीं है, लेकिन इसे एक बार अपनी आंखों से गुजार लीजिए, दूसरी बार में रिवाइज कर लीजिए, तीसरी बार एक बार रिवाइज कर लेंगे तो कम से कम चीजें दिमाग में रहेंगी कि कुछ भी प्रकार का, किसी भी प्रकार का अगर प्रश्न आपके एग्जामिनेशन में आता है, चाहे प्रारंभिक परीक्षा में या मुख्य परीक्षा में, तो आप करने की स्थिति में होंगे। मेरी बात को समझ रहे हैं ना, भूलिएगा मत, क्योंकि पवन सर की बात मिलियन डॉलर बात होती है। Don't forget it, right sir. चलिए अब देखते हैं क्या है कि हमारे पास क्या होना चाहिए, एक इंप्रूव्ड न्यूट्रिशनल आउटकम्स होना चाहिए अक्रॉस द 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हमारे पास है पूरे देश में एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इन सबों में जो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, इंटेंसिफाइड स्ट्रैटेजी होनी चाहिए to be adopted to improve nutritional outcomes को लेकर के सभी एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत, जिनकी कुल संख्या कितनी है, 112 है। तो ये था पोषण को लेकर के। इसके अलावा हम देखते हैं कि जब हम लोग बात करते हैं हेल्थ एंड वेलबींग को लेकर के, तो वाटर सप्लाई एक बहुत बड़ा इश्यू है, जलापूर्ति, जल की आपूर्ति, that is called drinking water, potable water, water supply is another aspect. Are you getting me? So इसको लेकर के यूनिवर्सल कवरेज के बारे में बात किया गया, वाटर सप्लाई को लेकर, जलापूर्ति को लेकर के।
अगर आप देखें तो कुल मिलाकर दो लाख सत्तासी हजार करोड़ ओवर पांच साल में जल जीवन मिशन जो अर्बन है ना, इसको लेकर के इसको लॉन्च करना है टू प्रोवाइड क्या करना है, जल जीवन मिशन अभी तक हुआ था रूरल इलाके के लिए, अब जल जीवन मिशन अर्बन इलाके के लिए करना है, जिसके लिए दो लाख सत्तासी हजार रुपए का प्रावधान किया गया है पांच वर्षों के लिए। इसका उद्देश्य क्या होगा, उद्देश्य क्या है कि जितने भी जो हाउस होल्ड्स हैं उनको टैप वाटर से कनेक्ट करना है, ठीक है ना। 2.86 हाउस होल्ड्स टैप कनेक्शंस आपको देने हैं। यूनिवर्सल करना है, वाटर सप्लाई को करना है सभी अर्बन लोकल बॉडीज में, सभी अर्बन लोकल बॉडीज में, ऑल अर्बन लोकल बॉडीज यूएलबीज में। इसके अलावा हमें क्या करना है कि जितने भी अमृत सिटीज हैं, अमृत सिटीज इन 500, 500 जो अमृत सिटीज हैं उन सभी में लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट हमारे पास होना चाहिए। Liquid waste management, that is a good initiative. So liquid waste management की बात की गई इन ऑल 500 अमृत सिटीज। तो ये है आपको, डोंट फॉरगेट सर, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। ज्योग्राफी में भी काम आएगा, इकोनॉमी में भी काम आने वाला है, ये इतना इंपॉर्टेंट फैक्टर है। सर मैप्स। नेक्स्ट देखते हैं, हमारे पास है एक स्वच्छ भारत, स्वच्छ भारत, स्वास्थ्य भारत। एक लाख इकतालीस हजार छह सौ अठहत्तर करोड़ पांच साल में अर्बन स्वच्छ भारत मिशन 2.0 पर खर्च करने का प्रावधान किया गया है। So this is a good amount for the five years to expend, ठीक है ना। चलिए अब मेन इंटरवेंशन अंदर स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0 जो लॉन्च किया जाए उसका क्या क्या है, इंटरवेंशंस क्या है, इसको देख लेते हैं, इसको समझ लेते हैं। देखिए क्या है, इसमें कहा गया है कि पहला क्या करना है सर, हमारे पास कंप्लीट फेशियल जो होना चाहिए, स्लज मैनेजमेंट होना चाहिए और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट होना चाहिए। आपने देखा होगा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट को लेकर बड़ी समस्याएं आती है। जो वेस्ट वाटर होता है उसका ट्रीटमेंट हमारे यहाँ अभी भी नहीं होता। आपने देखा घरों से, नालों से प्रवाहित होना हुआ, बिना ट्रीटमेंट का सीधे नदियों में मिल जा रहा है। जो आपके नहर है उनमें जाके मिल जा रहा है। जो इंडस्ट्रियल वेस्ट प्रोडक्ट्स है बिना ट्रीटमेंट का उनको, जबकि इसके लिए सबके लिए कानून बनाया गया है कि बिना ट्रीट किए हुए आप उसको नदियों में नहीं डाल सकते, क्योंकि वो नदी के इकोसिस्टम को क्या करता है, वो खराब करता है। तो हमारे यहाँ कहा गया है सब इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए कि हमारे फेशियल स्लज मैनेजमेंट होना चाहिए and waste water treatment, it is very important. दूसरा क्या है कि जो सोर्स है ना गार्बेज का, वहीं पर सेग्रीगेशन होना चाहिए। जैसे आपने देखा भी होगा जब आपके यहाँ कूड़ा कचरा वाला लोग आता है, सूखा कूड़ा अलग जो है आपके गीला वाला कूड़ा कचरा अलग, ऐसे बोला जाता है। तो ये कहा गया है कि हमें क्या करना है कि सोर्स सेग्रीगेशन ही करना है गार्बेज का। गार्बेज का सोर्स जहां से आप इकट्ठा कर रहे हैं, जहां से कलेक्ट करके आ रहे हैं आप गार्बेज को, ठीक है ना, वहीं पर में सेग्रीगेट कर लें। ड्राई और क्या है जो लिक्विड होता है, जो आपका वेट होता है, उन दोनों गार्बेज को अलग कर लिया जाए। सूखा और गीला कचरा अलग अलग करना है। उसके अलावा हम देखेंगे कि रिडक्शन करना है सिंगल यूज प्लास्टिक में। जो सिंगल यूज जो प्लास्टिक होता है वो नेचर के लिए बहुत बड़ा हैजार्ड होता है। तो सिंगल यूज जो प्लास्टिक है ना, उसे हमें क्या करना है, उसको रिड्यूस करना है ताकि ये जो है इकोलॉजिकल जो है हजार्ड को होने से रोके। तो जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसका रिडक्शन करना है, कम ही उसमें लेके आनी है। Reduction in air pollution by effectively managing waste from कंस्ट्रक्शन एंड डेमोलिशन एक्टिविटीज। आपने देखा है कि पूरी भारत में आजकल कंस्ट्रक्शन, कहीं मेट्रो का कंस्ट्रक्शन हो रहा है, कहीं हाईवे का कंस्ट्रक्शन हो रहा है, कहीं बुलेट ट्रेन का कंस्ट्रक्शन हो रहा है, कहीं बिल्डिंग्स बनाई जा रहे हैं, कहीं अपार्टमेंट्स बनाए जा रहे हैं। तो आप देखेंगे क्या इसकी वजह से, इस कंस्ट्रक्शन की वजह से और डेमोलिशन की वजह से एक्टिविटी को लेकर के हमारे यहाँ एयर पॉल्यूशन भी बहुत ज्यादा हो रखा है। तो इसकी वजह से जो कंस्ट्रक्शन और डेमोलिशन एक्टिविटी हो रही है, जिसकी वजह से एयर पॉल्यूशन का राइज धीरे धीरे होता चला जा रहा है, इसको मिनिमाइज करना है, इसे हमें रिड्यूस करना है, ठीक है। इसके अलावा हम देखेंगे क्या कि जितने भी लेगेसी डंप साइट्स है ना, उसका बायो रेमेडिएशन भी होना जरूरी है ताकि इसका प्रॉपर मैनेजमेंट हो सके। Bio remediation for all legacy dump sites को लेकर के बात किया गया है, ठीक है ना। जैव उपचार करना जरूरी है। उसके बाद देखेंगे कि या क्लीन एयर, <clears throat> जैसे हम लोग बात करते हैं हेल्थ एंड वेलबींग को लेकर के, आप जानते हैं it's a right of right of it is one of your fundamental rights. आपको मैंने बता भी रखा है कि अनुच्छेद जब 21 से बात करते हैं protection of life and personal liberty, तो लाइफ का मतलब क्या होता है, एक डिग्निफाइड लाइफ, जहां पर मैं आपके पास क्या होना चाहिए, क्लीन एयर का राइट भी आपके पास आता है, ठीक है। तो क्लीन एयर को लेकर के आप देखेंगे कि 2217 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है एयर पॉल्यूशन को क्या करने के लिए, टैकल करने के लिए 42 अर्बन सेंटर्स में, for with a million plus population, जिसमें कि 10 लाख से ज्यादा की आबादी है, वहां पर जो 42 अर्बन सेंटर्स हैं मिलियन प्लस जो पॉपुलेशन वाले, वहां पर मैं एयर पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए इतना रुपए का प्रावधान किया गया है। तो हमारे पास जो मिलियन प्लस पॉपुलेशन वाले शहर हैं वो कितने, 42 हैं। इन सभी में हमें क्या करना है, क्लीन एयर के लिए इन पैसे का खर्च करना है, एयर पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है, पॉल्यूशन को। स्क्रैपिंग पॉलिसी भी आप देखेंगे, स्क्रैपिंग पॉलिसी क्या है, दरअसल क्या है कि अभी आपको कुछ दिन पहले भी मैंने अभी क्लास में बताया था कि volunteer vehicles scrapping policy to phase out old and unfit vehicles. Fitness test होगा ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर्स में, 20 साल in case of personal vehicles आपका होगा और 15 साल in case of commercial vehicles, ठीक है ना। इन सबों का फिटनेस सेंटर में क्या होगा, टेस्ट किया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद क्या है, तो उसके उसी के अकॉर्डिंग हम लोग क्या करेंगे, इसे हम लोग रिटायर भी करेंगे। 15 साल और 20 साल का कंसेप्ट रखा गया है, क्योंकि इसके बाद जो गाड़ियां होती हैं, जो व्हीकल्स होंगे, वो पॉल्यूशन ज्यादा क्रिएट करते हैं, तो that is not eco friendly, environment friendly होती नहीं। तो गाड़ी का लाइफ मानते हुए इतना इनको दे दिया गया है ज्यादा। अब ये री इनवाइग्रेटिंग ह्यूमन कैपिटल, अब इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए school education is important fact. 15,000 school खोले गए to be strengthened by implementing new education policy. जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी हमारा आया है 2019 का, 19-20 का, तो उसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे 15,000 स्कूल्स को स्ट्रेंथन करना है as per NEP, new education policy components. Shall act as an example schools in their regions for mentoring others. 100 अभी जो है हमारे पास 100 न्यू सैनिक स्कूल को खोलने की बात की गई इन पार्टनरशिप विद एनजीओ, ठीक है ना। सो 100 सैनिक स्कूल खोले जाएंगे, 100 100 सैनिक स्कूल्स, ठीक है ना। ये किसकी सहायता से, एनजीओ और प्राइवेट स्कूल्स की सहायता से, माध्यम से, ये याद रखिएगा। 100 new Sainik schools in partnership with NGO and private schools और states. So that is a great initiative.
हायर एजुकेशन के फील्ड में अगर हम लोग बात करें तो एक कानून बनाने की जरूरत है हायर एजुकेशन में, उच्चतर शिक्षा में लेजिस्लेशन कानून बनाने की आवश्यकता है to set up higher education commission of India as an umbrella body for four separate vehicles for standard setting, accreditation, regulation and funding. आप जानते हैं किसी भी अब हायर एजुकेशन में जाएं तो स्टैंडर्ड सेट करना कि हाँ उसमें पढ़ाई लिखाई का लेवल क्या होगा, क्या करिकुलम होना चाहिए एटसेट्रा। तो एक तो ये आपके पास हो गया कि स्टैंडर्ड सेटिंग को लेकर के, ठीक है ना, जो चार इसके इंपॉर्टेंट व्हीकल्स होते हैं। दूसरा एक्रेडिटेशन को लेकर यानी मान्यता देने को लेकर, रेगुलेशन को लेकर और फंडिंग को लेकर के एक अम्ब्रेला, एक यानी कि यूनिवर्सल हमारे पास क्या होना चाहिए, higher education commission of India होना चाहिए, जो क्या करेगा पूरे देश में हायर एजुकेशन को लेकर जितने भी स्टैंडर्ड सेटिंग्स है वो सेट करेगा, एक्रेडिटेशन देने का काम किसी भी कॉलेज को करेगा, रेगुलेट करेगा और फंडिंग देने का भी काम करेगा, ठीक है। तो यही बातें यहां पर इस, इस बात को प्रपोज किया गया है, प्रस्तावित किया गया आपके बजट में। उसके अलावा हम देखें एक formal formal umbrella structure to cover all government colleges की बात भी की गई है, ठीक है ना। अम्ब्रेला स्ट्रक्चर जैसा कुछ होना चाहिए to cover all government college in India, जितने भी सरकारी कॉलेज हैं उन सभी को कवर करेगा एक अम्ब्रेला स्ट्रक्चर के अंतर्गत। यूनिवर्सिटी को, रिसर्च इंस्टीट्यूट्स को, in a city for greater synergy, ठीक है ना, इन सभी के लिए। ग्लू ग्रांट देखेंगे to implement the same across nine cities, ये भी बात कही है। और एक जो फिर से इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन के लिए, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी को खोलने की बात की गई, कहां पर, लेह में किया गया, लेह, लेह में, for accessibility of higher education in Ladakh. Ladakh में हायर एजुकेशन की एक्सेसिबिलिटी बनी रहे, इसके लिए लेह में क्या किया जा रहा है, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी की स्थापना की बात की गई है। That is a very good initiative. इसके अलावा देखेंगे शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के वेलफेयर के लिए, शेड्यूल कास्ट जो अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजातियां हैं उनके वेलफेयर के लिए साहब, उनके कल्याणार्थ के लिए, कल्याण के लिए देखेंगे कि एक 750 एकलव्य स्कूलों को क्या किया जा रहा है, मॉडल एकलव्य स्कूल को, जो आपके जानते हैं कि रेसिडेंशियल स्कूल्स होते हैं, ये कई बार एग्जामिनेशन में यूपीएससी ने पूछ रखा है स्टेट में, ये रेसिडेंशियल स्कूल्स होते हैं इन ट्राइबल एरियाज, ये मॉडल, तो ये 750 model residential schools in tribal areas को खोलने की बात की गई है, ठीक है। और जो यूनिट कॉस्ट है प्रत्येक स्कूल का, इसको इंक्रीज करते हुए 38 करोड़ किया गया है। दूसरा, जो हिली और डिफिकल्ट एरियाज हैं वहां पर ये 48 करोड़ कर दिया गया है, वहां की लागत 38 करोड़ है। फोकस किया गया है क्या हमारे पास कि क्रिएशन ऑफ रोबस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर का क्रिएट किया जाए, creation of infrastructure facility for tribal students, जितने भी जनजातीय छात्र हैं यानी कि जो लोग ट्राइबल स्टूडेंट्स हमारे हैं उनके लिए सेट मतलब कि इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट किया जाए, रोबस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी को क्रिएट करने की बात की गई। इसके अलावा मैट्रिक के बाद यानी कि टेंथ के बाद बोर्ड जिसको हम लोग बोलते हैं, पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम को शुरू करने के लिए किया गया है कि किसके लिए, शेड्यूल्ड कास्ट के स्टूडेंट्स के वेलफेयर के लिए। इसके अलावा देखेंगे सेंट्रल असिस्टेंस देने की बात की गई है छह सालों के लिए, 2025 से, से 26 तक के लिए, ठीक है ना, इनको central assistance for six years, central assistance for six years till 2025-26 के लिए।
उसके अलावा देखेंगे चार crore schedule caste students to benefit इससे होंगे। ये जो ये इनिशिएटिव लिया जा रहा है जितना भी, इससे चार करोड़ लगभग जो शेड्यूल कास्ट स्टूडेंट्स होंगे उनको लाभ पहुंचने वाला है। So you could understand these things, I believe कि you are not getting the problem. अब देखिए जैसे हम लोग बात करते हैं रिवैम्पिंग के लिए, इन्वर्किंग के लिए, तो स्किल एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है। एक प्रपोज अमेंडमेंट है to apprenticeship, apprenticeship act to enhance opportunities for youth. जो यूथ्स हैं, जो युवा हैं, उनके बीच में क्या होना चाहिए, हमारे पास अपॉर्चुनिटी को बढ़ाया जाना चाहिए। इसमें तीन हजार करोड़ रुपया realignment of existing national apprenticeship training के लिए खर्च किया, एनएटीएस के लिए खर्च करने की बात की गई three thousand crore towards post educational education apprenticeship apprenticeship training of graduates and diploma holders in engineering. ठीक है, इसके लिए एनएटीएस के अंदर national apprentice apprenticeship training scheme है, इसके लिए पोस्ट एजुकेशन अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम है, ट्रेनिंग ऑफ ग्रेजुएट्स है, तो ये स्किल डेवलपमेंट का काम है बेसिकली। तो आपको ये क्या है, initiative for partnership with other countries in skilling to be taken towards similar to partnership, ये भी आपको कहा गया है। विथ यूएई, ये याद रखिएगा, यूएई के साथ एक बेंचमार्क स्किल क्वालिफिकेशन की बात की गई है। Assessment, certification and deployment of certified workforce. आप जानते हैं कि यूएई में बहुत सारे इंडिया से जो प्रवासी भारतीय हैं वो जाते हैं स्किल लेबरर के रूप में वहां जाकर के और वो काम करते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर एक स्किल क्वालिफिकेशन को असेसमेंट के लिए, सर्टिफिकेशन के लिए इसको स्टैब्लिश करने की बात की गई है, deployment of certified workforce. Japan, Japan के साथ क्या ये यूएई हो गया, जापान के साथ क्या है sir, for a collaborative training inter training programme T T T I T P, collaborative training inter training programme की बात की गई, to transfer of skills, techniques and knowledge, यानी कि जो भी इस नो हाउ है, स्किल्स है, टेक्निक है, तकनीक है, ज्ञान है, ठीक है ना, उन सभी को क्या करना है, आपको डिसेमिनेट करना है। तो collaborative training inter training programme Japan के साथ शुरू हुआ है और स्किल क्वालिफिकेशन के असेसमेंट के लिए, सर्टिफिकेशन के लिए यूएई के साथ हुआ है। इन दोनों को याद रखिएगा, ये बेहद महत्वपूर्ण है आपके प्रीलिम्स के लिए, फिर बहुत महत्वपूर्ण हो गया। नेक्स्ट है innovation and research and development. देखिए साहब, अनुसंधान और विकास के लिए इनोवेशन, नवोन्मेष, अनुसंधान और विकास के लिए modalities of National Research Foundation announce in July 2019, इसके लिए पचास हजार करोड़ रुपए का आउटले पांच साल में किया गया है। ये सब याद रखिएगा। To strengthen overall research ecosystem with a focus on national priority thrust area, यानी कि हमारे राष्ट्रीय का जो थ्रस्ट एरिया है जो कि प्रायोरिटी में है, कि जिससे हमारे यहाँ क्या इनोवेशंस किसको फोकस करना चाहिए, वो उसके लिए इसके लिए टू स्ट्रेंथन करना है कि ओवरऑल इकोसिस्टम, हमारा रिसर्च इकोसिस्टम ऐसा हो कि नेशनल जो प्रायोरिटी थ्रस्ट एरिया है उसमें हमें क्या मिल जाएगी, उसको स्ट्रेंथन कर सके, उसको फोकस कर सके, जो कि हमारे देश के विकास में काम करेगा। पंद्रह सौ करोड़ जो है, फिफ्टीन करोड़ रुपीस प्रपोज किया गया scheme to promote digital modes of payment, ठीक है ना सर।
ऑब्जेक्टिव है, प्रीलिम्स के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, फैक्ट्स से लोडेड है आज का क्लास, लेकिन इस फैक्ट्स को आप कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते क्योंकि आपको पता है कि बजट और सर्वे अगर आपने ठीक से कर लिया तो सात से आठ सवाल लगभग लगभग आप मान के चलें कि आपके UPSC प्रीलिम्स में आपको देखने को मिलेगा। ये ट्रेंड है, ट्रेंड से UPSC भटक नहीं रहा है, तो आपको बहुत ही तरीके से बजट को और सर्वे को देख के जाना होगा, यह मेरा आग्रह है। जो भी हाईलाइट्स हैं वो मैं उठा के आपको दे ही रहा हूं। ये फैक्ट्स, अब बाकी प्रश्न देखिए आपको समझ में आएगा। तो आप बजट और सर्वे को बहुत बढ़िया से करके जाइए, दो तीन चार बार पढ़ के जाइए। बाकी जितना मैंने मुझे लगा है इंपॉर्टेंट है उन सभी को मैंने यहां पर मैं डाल दिया है, ठीक है। सो परेशान नहीं होना, ये आज की क्लास थोड़ा लोडेड विद द फैक्ट्स है, एक बार में याद नहीं होगा, एक बार में समझ में नहीं आएगा। आपको इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ये मैं पीडीएफ आपको भेज ही दूंगा टेलीग्राम ग्रुप पे, उसको देखिएगा, बार बार चिंतन मनन करिएगा, दो तीन बार चार बार देखेंगे, हो सके तो खुद से भी एक आध बार पढ़ के इतनी आत्मसंतुष्टि कर लीजिएगा कि सर ने कुछ छोड़ तो नहीं दिया है, वैसे कुछ इंपॉर्टेंट छूटा नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है तो एक बार देख जरूर लीजिएगा। नेक्स्ट, आज ये नेशनल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन की शुरुआत की गई है to make government and policy related knowledge available in major Indian language. आप जानते हैं कि इंडिया जो है भाषा भाषाई के आधार पर देखेंगे बहुत सारे आप देखेंगे कि लैंग्वेज के बेसिस पर डिफरेंसेस हैं यहाँ पे, यानी कि लैंग्वेज जो है उसको लेकर डाइवर्सिटी देखने को मिल रही है। तो जितने भी मेजर लैंग्वेज हैं उसमें हमें क्या करना है, गवर्नमेंट की जितनी भी गवर्नेंस और पॉलिसी रिलेटेड नॉलेज है ना, उन सबको मेजर इंडियन लैंग्वेजेस में डालना है। ये नेशनल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन का उद्देश्य है जिसकी स्थापना की बात की गई है। इसके अलावा हम देखते हैं कि PSLV C C S fifty one को लॉन्च करना है New Space India Limited carrying Brazil's Amazonia satellite and some Indian satellites, ठीक है ना। ये हमारा नेक्स्ट सैटेलाइट लॉन्च होने वाला है PSLV C C S fifty one by New Space India Limited NSIL carrying, जो कि ब्राजील का अमेजोनिया सैटेलाइट को कैरी करेगा। इसके अलावा भारतीय कई उपग्रहों को लेकर के भी जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा sir, very very important, very very important sir, बाद में मत कहिएगा सर आपने बताया नहीं, बहुत महत्वपूर्ण है सर। अपार्ट फ्रॉम ये गगनयान मिशन, गगनयान मिशन के अतिरिक्त क्या क्या हमारे पास चार इंडियन एस्ट्रोनॉट्स हैं जिनको ट्रेन किया जा रहा है on generic space flight aspects in Russia, ठीक है ना। फोर इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को ट्रेन किया जा रहा है on generic space flight space के लिए एस्पेक्ट्स के लिए रशिया में। First unmanned launch is slated to be December 2021। जो हमारा पहला अनमैन्ड लॉन्च होगा वो है दिसंबर 2021 में एक्सपेक्टेड है। 4000 करोड़ रुपए का पांच साल में खर्च करना है डीप ओशन प्रोग्राम पे, मिशन पे, survey exploration and conservation of deep sea biodiversity को लेकर के। तो इतनी सारी चीजें ऐसा ये आप लोगों को ध्यान में होनी ही चाहिए, नहीं करेंगे तो गर्व आएगा। जो लास्ट पिलर है हमारे पास, minimum government and maximum governance, इसमें क्या कहा गया है, measures being undertaken to bring reforms in tribunals to ensure speedy justice, ठीक है ना, स्पीडी जस्टिस की बात की गई है। National Commission for Allied Health Care Professionals already introduced to ensure transparent and efficient regulation to the 56 allied healthcare professions के बारे में बात किया गया। That is the objective of minimum government and maximum governance.
इसके अलावा देखें एक नेशनल नर्सिंग और मिडवाइफरी कमीशन बिल को इंट्रोड्यूस करना है, bill introduce for the same in nursing profession. इसी उद्देश्य से नर्सिंग प्रोफेशन के लिए एक national nursing and midwifery commission bill की को इंट्रोड्यूस किया गया है इसी बजट सेशन में। प्रपोज का, का जो है conciliation mechanism with mandate for quick resolution for contractual disputes with CPSEs के साथ भी किया गया है। इसके अलावा देखेंगे तीन हजार सात सौ अड़सठ रुपए एलोकेट किया गया है फर्स्ट डिजिटल सेंसस को लेकर के in the history of India. First digital census तीन हजार सात सौ अड़सठ, जो पहली बार होगा first census digital census in history of India. तीन सौ करोड़ रुपया grant to the government of for Goa, दो तीन सौ करोड़ रुपया ग्रांट दिया गया गोवा को for the diamond and jubilee celebration of the state liberation from Portuguese. ये याद रखिएगा, पुर्तगालों से ये अलग हुआ था गोवा, मुक्त हुआ था, तो इसके ग्रैंड सेलिब्रेशन को डायमंड जुबली सेलिब्रेशन होना है, इसके लिए तीन सौ करोड़ रुपया का ग्रांट रखा गया है, ठीक है ना। पहला डिजिटल सेंसस होने वाला है इतिहास में, भारतीय इतिहास में, इसके लिए तीन हजार सात सौ अड़सठ करोड़ रुपए का रखने का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा देखेंगे कि जो वेलफेयर ऑफ टी वर्कर्स है ना, स्पेशली इसमें जो महिलाएं और बच्चे हैं असम में और वेस्ट बंगाल में, उसके लिए एक हजार करोड़ रुपया उनके वेलफेयर के लिए रखा गया है, एक हजार करोड़ रुपया through a special scheme. So one thousand crore for the welfare of tea workers, specially women and the children in Assam and West Bengal through special schemes, ठीक है ना, इसके लिए रखा गया है। अब आइए नेक्स्ट थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर में बात कर लेते हैं, टैक्सेशन में बात कर लेते हैं, एटसेट्रा। इंफ्रास्ट्रक्चर में कहा गया है कि जो व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी है to phase out old and unfit vehicles, जिसको हमने आगे भी डिस्कस कर रखा है, all vehicles to undergo fitness test in automated fitness centres every twenty years, ठीक है ना, ये पर्सनल व्हीकल की बात होगी, और फिफ्टीन इयर्स पे कमर्शियल व्हीकल का जो ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर है वहां लेके जाना पड़ेगा। इसके अलावा देखेंगे क्या नेशनल रेल प्लान जो है created to bring a future ready rail system by दो हज़ार तीस, यानी कि फ्यूचर रेडी जो रेलवे सिस्टम है उसको विकसित करना है, कब तक हमें दो हज़ार तीस तक करना है। हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन होना है रेलवे का, सौ फीसदी, ये कब तक हो जाना है रेलवे का, दो हज़ार तेईस तक। सर ये सब बहुत बहुत महत्वपूर्ण है सर, फैक्ट ओवरलोडेड है लेकिन आपको याद रखना है बेहद महत्वपूर्ण है। मेट्रो सर्विसेज को अनाउंस किया गया सत्ताईस शहरों में और सत्ताईस सिटीज में। नेशनल हाइड्रोजन मिशन लिया गया to be launch, general generate hydrogen from green power sources, generate करना hydrogen from green power sources. So these are very important aspects sir, please don't forget it, these are very important facts sir. मैं हैंड फोल्डेड रिक्वेस्ट करता हूं कि प्लीज इनको याद रखिएगा जरूर, बेहद महत्वपूर्ण है, डेडलाइंस भी आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण है। Recycling capacity of ports to be doubled, जो हमें पोर्ट्स होते हैं जहां पर रिसाइकलिंग कैपेसिटी को दोगुना करना है दो हज़ार चौबीस तक, क्योंकि आप जानते हैं कि पोर्ट के इलाके में आप देखेंगे हमेशा रिसाइकलिंग का काम होता रहता है। इसके अलावा देखेंगे कि जम्मू एंड कश्मीर में एक गैस लाइन प्रोजेक्ट को सेटअप करना है, यह भी प्लान है जम्मू एंड कश्मीर में।
उसका देखें प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है हमारे पास, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो कि एलपीजी स्कीम है, to extended to cover 1 crore more beneficiaries, ठीक है ना। सो जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है इसको विस्तार करते हुए 1 करोड़ और लोगों को जो बेनिफिशियरीज हैं उनको इसके अंतर्गत शामिल करना है। और उज्ज्वला योजना किससे जुड़ा हुआ है? एलपीजी स्कीम से जुड़ा हुआ है, ठीक है। इन बातों को सर याद रखिएगा, बेहद महत्वपूर्ण है, छोटी छोटी बातें। मैं यकीन करता हूं, मैं मानता हूं कि अगर आपने इसे 2-3 बार अगर अपने इस पीडीएफ को देख लिया ना तो भी ऐसी चीजें आपके दिमाग में बैठ जाएंगी, कोई चिंता की बात नहीं है। मैं भी अगर पहली बार देखूंगा तो मुझे भी थोड़ी परेशानी होगी, लेकिन मैं भी 2-3 बार का इसको देख लूं तो मेरे दिमाग में भी बात बैठ जाएगी। आपके दिमाग में क्यों नहीं बैठेगी? आप तो स्टूडेंट ही हैं, क्यों नहीं बैठेगी? जरूर बैठेगी। ऑल द बेस्ट गाइस, देख जरूर लीजिएगा। टैक्स को लेकर के ये एक नया एक इन्फॉर्म हुआ है कि देखिए कोई भी आईटी यानी कि इनकम टैक्स फाइलिंग नहीं करना है जो भी लोग 75 साल से अधिक उम्र के हैं, more than above 75 years of old, who get pension and earn interest from deposits, जो कि पेंशन का लेते हैं और अपनी जो भी उनकी सेविंग्स है उसके ऊपर इंटरेस्ट कमाते हैं, इसके लिए उनको इनकम टैक्स को फाइल करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। उसके देखें क्या कि टैक्स में कुछ ड्यूटीज भी आती हैं। इसमें कॉपर स्क्रैप के ऊपर रिड्यूस कर दिया गया ढाई प्रतिशत, ढाई प्रतिशत ड्यूटी कॉपर स्क्रैप पर रिड्यूस किया ढाई प्रतिशत को लेकर के। नाफ्ता पर में रिड्यूस किया गया, नाफ्ता पर में यह रिड्यूस किया गया ढाई परसेंट यहां भी किया गया। कॉपर पे एंड आप देखेंगे कि जो नाफ्ता है इन दोनों पर में रिड्यूस किया गया ढाई प्रतिशत। सोलर इन्वर्टर्स के ऊपर में जो ड्यूटी है इसको रेज किया गया है 5 से बढ़ा करके इसे 20% कर दिया, यह भी बहुत महत्वपूर्ण है। और जो नॉन और जो ऑन सोलर लालटेन्स हैं उसमें इसे बढ़ा करके 15% कर दिया गया, 15% कर दिया गया है। सो सोलर इन्वर्टर्स को 20% कर दिया गया बढ़ा करके, और सोलर लालटेन्स को आपको क्या कर दिया, 5 से बढ़ा करके 15% कर दिया गया। बहुत ही महत्वपूर्ण है, very very important sir, very very important sir. In facts and figures को याद जरूर रखिएगा। मेरा हम्बल रिक्वेस्ट आप सभी लोगों से सर्स एंड मैम्स। उसका देखेंगे नायलॉन के जितने भी प्रोजेक्ट हैं, नायलॉन जितने भी प्रोडक्ट्स हैं नायलॉन के, इन सबों के 5% का कस्टम ड्यूटी लगाने की बात की गई है, कस्टम ड्यूटी नायलॉन प्रोडक्ट्स के ऊपर में। उसका देखेंगे टनल बोरिंग जो मशीन्स हैं इनके ऊपर कस्टम ड्यूटी भी अट्रैक्ट हुआ कितना, 7% का। और custom duty on cotton raised from 0 to 10%। अब 0 से बढ़ाकर ये कॉटन जो है कस्टम ड्यूटी है किसके ऊपर में, कॉटन के ऊपर में, इसको शून्य से बढ़ा करके हमने कितना कर दिया है, 10% कर दिया है। Sir and ma'am, it's my humble request sir, please in datas को जरूर ध्यान में रखिएगा। मैंने बोला ना कि अगर आप बजट और सर्वे कर लेते हैं तो 7 से 8 सवाल आपको यहीं से देखने को मिलेगा, तो बहुत गंभीरता से बजट और सर्वे को लेना है आपको, हो सके तो खुद भी पढ़ लीजिएगा, बाकी तो हमने पढ़ा ही दिया है।
Agriculture infrastructure and development cess propose on certain items. आप जानते हैं कि agriculture infrastructure and development cess, cess का मतलब है ना, that is called tax on tax, इसको प्रपोज किया गया एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट सेस किसके ऊपर है? सर्टेन आइटम इंक्लूडिंग यूरिया के ऊपर, एप्पल के ऊपर, क्रूड सोयाबीन के ऊपर, सनफ्लावर ऑयल के ऊपर, क्रूड पाम ऑयल, काबुली चना के ऊपर एंड पीस के ऊपर। इन सबों के ऊपर में आप देखेंगे agriculture infrastructure and development cess impose किया गया है इन सभी के ऊपर में। So that is again very important sir, इसको भी याद रखेंगे। So what is this? This is tax on tax. Cess को क्या बोलते हैं? कर के ऊपर एक कर लगाया जाता है जिसको बोलते हैं उपकर, ये लगाया जाता है। एग्रीकल्चर में ये देखते हैं क्या है सर। एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की बात की गई to be made available for APMCs for augmenting their infrastructure. एक हजार मोर मंडीज को स्थापना, एपीएमसी मंडीज के बारे में बात हो रही है, to integrate into the e NAM market place, इन सभी के बारे में चर्चा की गई है सर। ठीक है, so it was the highlight of budgets. कुछ और न्यूज है उसको भी हम लोग कवर अप कर लेते हैं। That is again very important for us sirs and ma'ams, right. So agriculture infrastructure fund के बाद आइए हम लोग देखते हैं कि centre likely to postpone census to 2022। यानी कि अगर हम लोग बात करें जो सेंसस होना था 2021 में ही, हम लोगों ने देखा कि कोविड की वजह से वो पूरी तैयारियां नहीं हो पाई, इसलिए हमें सेंसस को एक साल और आगे बढ़ाना पड़ेगा 2022 तक के लिए। ठीक है, so likely to postpone census to 2022। Centre is on track to push the census को 2000 सेंसस, पूरी केंद्र सरकार इस बात के लिए तैयार है कि जो जनगणना 2021 में होनी थी उसे हम 2022 में ले जाएंगे। Continuing preoccupation with the COVID nineteen pandemic. जाहिर सी बात है ये करना भी चाहिए क्योंकि अभी भी कोरोना, कोरोना का प्रकोप खत्म नहीं हुआ है। बैकग्राउंड क्या है sir? Census exercise was to be conducted in two phases. House listing का काम होता है एंड हाउस सेंसस का काम होता है, ठीक है ना। सो हाउस लिस्टिंग का काम तो हो चुका था, हाउस सेंसिंग का सेंसस का काम नहीं हुआ था, जो अप्रैल से सितंबर 2020 के बीच में होना था, इसी बीच में हम लोग कोरोना काल में फंस गए। एंड पॉपुलेशन एन्यूमरेशन का जो काम होना था ये होना था फरवरी 9 से लेकर के 28 फरवरी 2021 के बीच में। तो हमारे यहाँ तो आप देखेंगे हाउस सेंसस का, हाउस लिस्टिंग का काम तो हो रहा था, हाउस सेंसस का काम नहीं हुआ था, पॉपुलेशन एन्यूमरेशन का काम नहीं होता। ये भी याद रखिएगा सेंसस में स्टेप्स क्या है। पहला होता है हाउस लिस्टिंग का काम, दूसरा होता है हाउस सेंसस काम का काम, और तीसरा होता है पॉपुलेशन एन्यूमरेशन का काम। ये तीन स्टेजेस होते हैं, house listing, house census and then population enumeration. ये सर याद रखिएगा सर, फर्स्ट फेज, दूसरा स्टेज एंड तीसरा stage is population enumeration. Sir please याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। और अभी आपने देखा कि ये दो, दो चरण हैं, ये दोनों चरण हमारे यहाँ हुआ ही नहीं। हाउस लिस्टिंग के बाद हमारे housing census and population enumeration दोनों का काम कोरोना की वजह से रुक गया, ठहर गया, थम सा गया। The first phase of the census and the updating of National Population Register, that is called NPR, were initially to be rolled out in some states on 1 April 2020, but were postponed due to the pandemic. लेकिन इन सभी को क्या कर दिया गया, पैंडेमिक कोरोना की वजह से इसे टाल दिया गया। सेंसस क्या होता है?
सेंसस से क्या इंपॉर्टेंट, क्या सिग्निफिकेंस है सेंसस का? तो सर ये प्रोवाइड करता है हमें इंफॉर्मेशन किसके बारे में, पॉपुलेशन साइज, उसका डिस्ट्रीब्यूशन, वितरण, socio economic, demographic and other characteristic of the country's population. जो कंट्री का पॉपुलेशन है उसके साइज के बारे में हमें जानकारी मिलती है, उसके वितरण के बारे में, पॉपुलेशन के बारे में मिलती है, socio economic, demographic and other characteristic of country's population के बारे में जानकारियां मिलती है। सर याद रखिएगा हिस्ट्री क्या है। आइए हम लोग बात करना शुरू करें सेंसस के बारे में। जो पहला सेंसस हमारे पास स्टार्ट हुआ था वो देखेंगे कि लॉर्ड मेयो के समय में हुआ था 1872 में, 1872 में, but that was not organised one, ठीक है ना, 1872 में हुआ था, but that was not organised one. It helped in framing new policies, government programs to uplift areas improvement in the community. The first synchronous census ये हुआ था कब, यानी कि जिसको हम बोलते हैं ऑर्गेनाइज सेंसस, ये होता है 1881 में, और तब से लेकर के आज तक प्रत्येक 10 साल पे अनइंटरप्टेडली हमारे यहाँ क्या होता है, सेंसस का काम किया जाता है। सो, पहली बार 1872 में लॉर्ड मेयो के समय किया गया, लेकिन ये ऑर्गेनाइज नहीं था। पहली बार जो सिंक्रोनस यानी कि ऑर्गेनाइज सेंसस हमारे हुआ शुरू हुआ वो 1881 में हुआ, और 1881 से अभी तक लगातार प्रत्येक दस दस वर्षों पे हमारे यहाँ सेंसस का कार्य किया जाता था अनइंटरप्टेडली। अब ये कंडक्ट कौन करवाता है, जनगणना कंडक्ट कौन करवाता है, ये भी हमारे लिए बेहद महत्वपूर्ण है, इसको भी देखते हैं। Responsibility of conducting the decennial, यानी 10 साल पे जो सेंसस होता है, rest with office of registrar general के माध्यम पास होता है, एंड सेंसस कमिश्नर के पास, India under the ministry of home affairs. यानी कि जो जनगणना होती है, कई बार ये आपसे सवाल पूछा है किस मंत्रालय के अधीन आता है, तो ये होम अफेयर्स के, के अंतर्गत आता है, राइट। तो ये दोनों की जिम्मेदारी होती है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, रॉबिनहुड ऐप क्या है सर? रॉबिनहुड ऐप के बारे में जानते हैं। ये जो है ना ऑनलाइन ट्रेडिंग ऐप है, ऑनलाइन ट्रेडिंग ऐप रॉबिनहुड जो है ये ऑनलाइन ट्रेडिंग ऐप है। ये became a cultural phenomenon and a Silicon Valley darling with a promise to wrest the stock market away from the Wall Street. सीधा याद रखिए, ऑनलाइन ट्रेडिंग ऐप है रॉबिनहुड का, ठीक है। Let the people trade. Founders के कौन है? बाइजू प्रफुल्ल कुमार भट्ट, 1984 में इनका जन्म हुआ, एक इंडियन अमेरिकन बिलियनर एंटरप्रेन्योर हैं, गुजराती मूल के ये, ठीक है ना। सो बाइजू, बाइजू प्रफुल्ल कुमार भट्ट हैं, गुजराती ओरिजिन के हैं, उन्नीस सौ चौरासी में काफी यंग है जिनका जन्म हुआ है। He is the co-founder along with Vladimir Tenev of Robinhood, a US-based financial service company. ये co-founder है along with Vladimir Tenev के साथ Robinhood, of Robinhood, ठीक है। इतनी बातें हम जानेंगे। रॉबिनहुड मार्केट इंक क्या है? ये अमेरिकन फाइनेंशियल सर्विस कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर मेल मेनलो में है, पार्क कैलिफोर्निया में। जनवरी 28 2021 को Robinhood restricted the trading of certain stocks following an effort by users of Wall Street, uh, Wall Street's Bets Reddit to drive up their price. This decision attracted condemnation from the internet users on the subreddit and the Twitter. Thus, because of this, it was in the news, Robinhood, right?
नेक्स्ट आइए बार्गीज, ये लास्ट पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है, इसके बारे में हम लोग देख लें। आप देख पा रहे होंगे जो ruling All India Trinamool Congress Party यानी टीएमसी यानी कि ममता बनर्जी मैम का has founded a specific word to attack the Bharatiya Janata Party outsiders status, the word Bargi, ठीक है ना, आज बार्गी as the TMC likes to call the BJP is of a special significance in the Bengal's history. Bargi का मतलब होता है क्या? Analysis. The term is reference to the several Maratha invasions. कई मराठा इन्वेजन हुए पश्चिम में, पश्चिम बंगाल के ऊपर में 1741 से लेकर 1751 के बीच में, which resulted in the looting, plundering and massacres of what was known as Mughal territory. ठीक है ना, इनका खूब जम करके लूट मार किया गया मुगलों के द्वारा। ठीक है ना, ये बारगी जो होते थे ये मराठा सैनिक होते थे, घुड़सवार होते थे। The happening of this specific period have affected Bengal's consciousness so much that they have established presence in Bengal folklore and literature, and the term Bargi is used as casual reference for troublesome outsider forces. Bargis ये समझने फिगरेटिव है, जो कि क्या मराठा सैनिक के, जो मराठा सैनिक होते हैं उनको बार्गीज बोला गया था, जो कि उत्पात मचाते थे। तो इनको फिगरेटिव यूज करते हुए Bargi is used as casual reference troublesome outsider forces, जिसको टीएमसी ने बीजेपी को यह करार दिया Bargis, just because of this term came into the news, जो कि मराठा और मुगलों के बीच का एक संबंध है। याद रखना है बार्गीज, बार्गी क्या है, ठीक है। सो यहां पर उनको आउटसाइडर बताते हुए, ट्रबलसम आउटसाइडर फोर्सेस बताते हुए बार्गीज की उपाधि दी गई है किसके द्वारा? बीजेपी को। Bargi, simply speaking the word Bargi refer to a cavalry man, मैंने बताया इन मराठा आर्मी घुड़सवार होते हैं, and Mughal army. The word comes from the Persian Bargi, literally mean burden taker. जो बार्गीज का मतलब, बार्गीर जो होता है इसका मतलब पर्शिया में क्या होता है, फारसी भाषा में बर्डन टेकर होता है, बर्डन लेने वाला होता है। But in Mughal and Maratha armies the term signified a soldier who rode a horse furnished by his employer. ठीक है, ये याद रखिएगा, ये UPSC ने कई बार बार्गी सैनिक के बारे में पूछ रखा है। ऑप्शनल में जब होता था, आज की तरह आपके पास सीसैट और जीएस होता है ना, जब ये ऑप्शनल होता था, एक सब्जेक्ट आता था उसमें प्रीलिम्स में, उस वक्त ये पूछा जाता बार्गी कौन थे, हू वर बार्गीज, ये दो बार क्वेश्चन पूछा गया है UPSC में, तो याद रखना है सर आपको and ma'ams. So it was the end of the today's news. आज थोड़ा सा लोडेड है with the loads of the facts. अब क्या करेंगे, बजट ही आया था, आपको उन सारे लोड को थोड़ा डाइजेस्ट कर लेना है, पचा लेना है, चिंता नहीं करना है। इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपके पास टेलीग्राम ग्रुप पे आपके पास पीडीएफ पहुंच जाएगा। सो डोंट वरी गाइस। और एक बात बताना चाहूंगा कि अभी कल ही आपका जो है सो 5 बैचेस लगभग लॉन्च किए गए हैं, एक इंग्लिश मीडियम के, हिंदी मीडियम के और बाइलिंगुअल बैचेस भी। You could join sirs and ma'ams using my code PAWAN10 का कोड आप यूज करें, यूज करके आप Unacademy को ज्वाइन कर सकते हैं। अभी मैं पॉलिटी पढ़ा रहा हूं, पॉलिटी के जस्ट खत्म होने के बाद गवर्नेंस और आर्ट एंड कल्चर शुरू करूंगा। So all the best guys, but don't forget this code PAWAN10. Bye bye, take care everyone with lots of love and blessings. Enjoy your day. मिलते हैं 11 बजे अपने किस क्लास में, इंपल्सिव क्लास में, जहां हम लोग क्लास 7 के चैप्टर नंबर 2 के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। जिन लोगों ने कल का क्लास नहीं देखा, I will recommend you go and watch that.
और आपको फिर मिलते हैं ग्यारह बजे। Till then bye bye, take care everyone. जाना कहीं नहीं है, आना यही है, दिन में ग्यारह बजे। Bye, take care everyone, lots of love and blessings.